Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एम्स की अपनी खुद की एलिजिबिलिटी और एडमिशन पॉलिसी है। एमसीसी ने ये अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में क्लियर कर दिया है। ये क्लियर किया है कि एम्स में अप्लाई करने से पहले स्टूडेंट एम्स का इंफॉर्मेशन बुलेटिन चेक कर लें। ये जो आप चैप्टर फोर देख रहे हैं, ये एमसीसी की वेबसाइट पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया हुआ है। तो एम्स ने अपने एमबीबीएस प्रोस्पेक्ट 2020 रिलीज कर दिया है, जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सीट मैट्रिक्स के बारे में बताया है। हालांकि इसमें एडमिशन एमसीसी की काउंसलिंग के थ्रू ही होना है, मगर इसमें आपको एज, एसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन और मिनिमम मार्क्स चेक कर लेना है। तो इसकी website AIIMS exams dot O R G पर हम विजिट करते हैं तो इसमें प्रोस्पेक्ट AIIMS MBBS course 2020 लिखा है। इस पर जैसे ही क्लिक करके इसका इंफॉर्मेशन ब्राउज़र डाउनलोड करते हैं तो इसमें टोटल 19 एम्स दिखाए गए हैं, जिनमें 1899 सीट है। इसमें आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। यही सीटें एमसीसी ने अपने पोर्टल पर ये अप्लाई करते समय दिखाया है। इसके बाद में हम इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो इसमें एज क्राइटेरिया दिया हुआ है। एज इसमें मैक्सिमम एज कोई लिमिट नहीं है। इसमें मिनिमम एज 17 इयर्स होनी चाहिए 31 दिसंबर 2020 को, यानी कि कैंडिडेट का जन्म इसमें 2 जनवरी को 2004 को या इसके बाद नहीं होना चाहिए, वो एलिजिबल नहीं है अप्लाई के लिए। अभी इसमें एसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात करें हम तो इसमें कैंडिडेट को जो ट्वेल्थ क्लास है वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश के साथ में क्लियर होना चाहिए, पास होना चाहिए इसमें। और इसमें जो एडिशनल बायोलॉजी वाले स्टूडेंट हैं वो भी इसमें एलिजिबल हैं। मिनिमम मार्क्स की बात करें तो इन चार सब्जेक्ट में English, physics, chemistry and biology में जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 60% मार्क्स, एससी एसटी के लिए 50% मार्क्स और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 45% मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए। एग्रीगेट का मतलब है इन चारों सब्जेक्ट का टोटल 60%, 50% और 45% होना चाहिए। मेरा कहने का मतलब यह है कि आप इन चारों सब्जेक्ट के ऑब्टेन मार्क्स का टोटल कर लें, उसके बाद मैक्सिमम मार्क्स का टोटल कर लें और ऑब्टेन मार्क्स को मैक्सिमम मार्क्स से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका परसेंटेज निकल जाएगा। और ये परसेंटेज जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 60 परसेंट या इससे अबव होना चाहिए, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 50 परसेंट या इससे अबव, और पीडब्ल्यूडी जो हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए 45 परसेंट या इससे अबव होना चाहिए। ये कंडीशन दी हुई है मिनिमम मार्क्स की एम्स के लिए। 15 परसेंट ऑल इंडिया कोटा के लिए ये कंडीशन नहीं है। 15 परसेंट ऑल इंडिया कोटा में जो नीट की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वही कंडीशन है, लेकिन एम्स की ये कंडीशन अलग से है, यानी कि इतने मार्क्स मिनिमम आपके होंगे तभी आप एम्स के लिए एलिजिबल होंगे। इसमें आगे जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपको एडमिशन के टाइम में एम्स में कौन-कौन से एडमिशन के टाइम में डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने हैं उनकी लिस्ट दी गई है, तो आप यहां से चेक कर ले। इसमें भी एक कॉलम में लिखा है कि मार्कशीट बोर्ड की होनी चाहिए, जिसमें ये शो होना चाहिए कि आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में एग्रीगेट जो होगा वो 60 परसेंट होगा जनरल और ओबीसी कैटेगरी में। इसके अलावा एससी एसटी कैटेगरी के अंदर होना चाहिए आपका 50 परसेंट और इसमें आपका 45 परसेंट होना चाहिए पीडब्ल्यूडी की कंडीशन में। मैं आपको यहाँ बता दूं कि ईडब्ल्यूएस की जो कंडीशन है वो भी जनरल ओबीसी और जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कंडीशन में वही 60 परसेंट सेम है, यानी कि ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट को भी 60 परसेंट मार्क्स एग्रीगेट चाहिए इन चारों सब्जेक्ट्स में। तो दोस्तों ये एम्स के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। आप इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में टोटल मार्क्स आपके जनरल कैटेगरी के 60 percent, S C S T category के लिए 50 परसेंट और पीडब्ल्यूबीडी के लिए 45 परसेंट होना जरूरी है, तभी आप एम्स के लिए एलिजिबल हैं। तो ये आप एक बार चेक कर लें। और अगर आप काउंसलिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो मैंने इसके बारे में बुक लिखी हुई है, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ऑल इंडिया कोटा की चॉइस फिलिंग के लिए मैंने पिछले पेज पर लिस्ट भी दे रखी है, आप वहां से देख सकते हैं। फीस भी लिखी है उसमें, कौन से स्टेट में कौन सी कॉलेज है वो भी लिखा है। इसके अलावा स्टेट के लिए भी दिया गया है पूरा, उसमें स्टेट की भी बुक है और सेंट्रल पूल कोटा की बुक है। इसके अलावा ओपन स्टेट के बारे में भी समझाया गया है। तो आप इसको हमारी website W W W dot chopra Education dot com से भी इस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। ये काउंसलिंग में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।